फिल्म की शुरुआत फादर पीटर के एक मंद रोशनी वाले कमरे में प्रवेश करने से होती है, जहां सिस्टर मैगली एक बिस्तर से बंधी हुई है। उस पर बलबन नामक एक शैतान ने कब्जा कर लिया है, जिससे उसका चेहरा विकृत हो गया है। उसकी हालत देखकर पीटर जोर देकर कहता है कि उन्हें जल्द से जल्द भूत भगाने की कोशिश करनी चाहिए। फिर वह अपने वरिष्ठ फादर माइकल को बुलाता है और उसकी अनुमति मांगता है। बाद वाले ने सख्ती से मना कर दिया, यह मानते हुए कि वह ऐसी स्थिति को संभालने के लिए पर्याप्त कुशल नहीं है। हालांकि पीटर उसके आदेश की अवहेलना करता है और फिर भी भूत भगाने की कोशिश करता है। वह सभी को कमरे से बाहर भेज देता है और इस प्रक्रिया को रिकॉर्ड करने के लिए एक कैमरा सेट करता है। पीटर दृढ़ संकल्प के साथ सिस्टर मैगली पर कब्जा करने वाली बुराई का सामना करने के लिए तैयार हो जाता है। जैसे ही वह प्रार्थना पढ़ना शुरू करता है, मैगली का बिस्तर हवा में उछलता है। हालांकि उस पर इतना भूत सवार है कि भूत भगाने का उस पर कोई असर नहीं होता। इसके बजाय शैतान कपड़े उतारना शुरू कर देता है और पीटर को बहकाता है, जो खुद को नियंत्रित करने की कोशिश करता है और अपने जादू को जारी रखता है। वह उसके शरीर पर पवित्र जल छिड़कता है, लेकिन इसका उस पर कोई असर नहीं होता। जल्द ही मैगली खुद को आधा नग्न कर लेती है और उसके सामने खुद को खुश करना शुरू कर देती है। जैसे ही वह अपना काम पूरा करती है, एक राक्षसी चीख सुनाई देती है और मैगली बिस्तर पर गिर जाती है। यह मानते हुए कि उसने उसे ठीक कर दिया है, पीटर जांच करने जाता है, लेकिन वह अचानक उठती है और उसके हाथ को अपने निजी अंगों में ले जाती है। पीटर भी खुद को नियंत्रित नहीं कर पाता है और उसके साथ संभोग करता है। यह एक बुरा निर्णय साबित होता है क्योंकि शैतान उसके शरीर में प्रवेश करता है और उसे भी अपने वश में कर लेता है। फिर दृश्य 18 साल बाद एक जेल में बदल जाता है, जहां एक गार्ड कोठरियों से खाने की ट्रे इकट्ठा करने की अपनी दिनचर्या के बारे में बताता है। लेकिन जैसे ही वह एक कोठरी में पहुंचता है, एक चौंकाने वाला क्षण सामने आता है। अंदर के कैदी द्वारा उसकी दो उंगलियां काट ली जाती हैं, जिससे पूरी तरह से अराजकता फैल जाती है। फिर हमें फादर पीटर के पास ले जाया जाता है, जो अब मेक्सिको के ग्रामीण इलाकों में रहने लगे हैं। घटना के बाद से ही वे अपराध बोध से ग्रस्त हैं, इसलिए वे अपना ज्यादातर समय अनाथालय में बच्चों की देखभाल में बिताते हैं। एक दिन खाना बांटते समय एक चिंतित मां उनके पास आती है। वह उन्हें अपने बीमार बेटे फेलिप के पास ले जाती है, जो एक अजीब बीमारी से पीड़ित लगता है। पीटर उसे पवित्र जल से आशीर्वाद देता है, लेकिन इससे लड़के को दौरा पड़ जाता है। अंतिम उपाय के रूप में उसे अस्पताल ले जाया जाता है। डॉ. नेल्सन फिर फेलिप की जांच करते हैं और बताते हैं कि चार बच्चे पहले ही इसी तरह मर चुके हैं, लेकिन कोई भी बीमारी या उसके इलाज की पहचान नहीं कर पाया है। बाद में पीटर सांत्वना पाने के लिए एक चर्च जाता है और डॉ. नेल्सन उसके साथ जुड़ जाते हैं। पीटर का मानना है कि भगवान उसके आसपास के लोगों को पीड़ा देकर उसके पिछले कुकर्मों की सजा दे रहे हैं। नेल्सन उसे यह समझाने की कोशिश करता है कि जब उसने पाप किया था तब वह शैतान के कब्जे में था, लेकिन पीटर को अभी भी लगता है कि यह टाला जा सकता था। फिर वह आखिरकार बिशप मोन्सिग्नोर बाल्डुची के सामने कबूल करने का फैसला करता है क्योंकि उसे लगता है कि यह शांति पाने का एकमात्र तरीका है। अगले दृश्य में पीटर बिशप के निवास पर जाता है और भूत भगाने की रिकॉर्ड की गई टेप को सौंपने की तैयारी करता है, लेकिन बाल्डुची उसे यह बताकर चौंका देता है कि वेटिकन उसे एक संत मानता है। फिर वह पीटर को उसके अनाथालय के लिए एक उदार चेक देता है। इस इशारे और पर्याप्त राशि से अभिभूत पीटर हिचकिचाता है और अंततः कबूलनामे को रोकने का फैसला करता है। बाद में हम पीटर को अपने कमरे में देखते हैं, 18 साल पहले किए गए पाप के लिए खुद को कोसते हुए। तभी उसे चर्च से चीखने की आवाज़ सुनाई देती है। वह जांच करने के लिए अंदर जाता है, केवल यह देखने के लिए कि मसीह की मूर्ति अपनी जगह से गायब है। पीटर फिर जगह के चारों ओर देखता है और जल्द ही किसी को कोने में रोते हुए सुनता है। जब वह उस व्यक्ति के पास जाता है तो वह यीशु मसीह के राक्षसी रूप को देखकर चौंक जाता है। यह अचानक उस पर हमला करता है और यह तब होता है जब पीटर अपने बुरे सपने से जाग जाता है। कुछ ही समय बाद एक जेल अधिकारी उसे बुलाता है और बताता है कि उनके कैदियों में से एक बहुत ही अजीब तरह से व्यवहार कर रहा है। वह खाने से इनकार कर रही है और उससे मिलने की मांग कर रही है। यह पीटर को चिंतित करता है, इसलिए वह तुरंत जेल की ओर भागता है। सेल में प्रवेश करने पर उसे पता चलता है कि लड़की का नाम एस्पेरांजा है और उसने पहले ही एक अधिकारी को मार दिया है। जब पीटर उसका चेहरा देखता है तो उसे पता चलता है कि वह बीमार नहीं है, बल्कि भूत प्रेत से ग्रसित है। पागल लड़की फिर उत्तेजक तरीके से बोलना शुरू कर देती है, ठीक वैसे ही जैसे 18 साल पहले मैगली ने किया था।
इसका मतलब है कि वह किसी और के नहीं, बल्कि बलबन के कब्जे में है। बाद में एस्पेरांजा की मां वहाँ पहुँचती है और वह खुद को मैगली बताती है। फिर वह एक धमाका करती है। कोठरी के अंदर पागल लड़की भी पीटर की बेटी है। मैगली उससे आग्रह करती है कि अगर वह वास्तव में अपने अपराध बोध से उबरना चाहता है तो उसे उसे बचा ले। रात में पीटर एक बार फिर यीशु मसीह के राक्षसी रूप से पीड़ित होता है, जो उसकी नींद में उसका गला घोंटना शुरू कर देता है। लेकिन वह किसी तरह जागने और खुद को शांत करने में कामयाब हो जाता है। अगली सुबह पीटर अस्पताल जाता है जहां उसे पता चलता है कि बेचारा फिलिप मर चुका है। वह रहस्यमय बीमारी का पांचवा शिकार है, लेकिन डॉक्टर अभी भी इसके मूल के बारे में अनभिज्ञ हैं। बाद में पीटर बाल्डुची से मिलता है और उसे एस्पेरांजा की स्थिति पर रिपोर्ट प्रस्तुत करता है। वह उस पर भूत भगाने की अनुमति मांगता है। बाल्डुची न केवल हाँ कहता है, बल्कि एक अन्य पुजारी को भी बुलाता है ताकि वे जल्द से जल्द राक्षस से छुटकारा पा सकें। फिर दृश्य फादर माइकल पर आता है, जो एस्पेरांजा के भूत भगाने में सहायता करने के लिए मैक्सिको पहुंचे हैं। यह पता चलता है कि वह दुनिया के सबसे अच्छे भूत भगाने वालों में से एक हैं और एकमात्र व्यक्ति जिसने पहले बलबन को हराया था। उस रात पीटर अब और अपराध बोध को सहन नहीं कर सकता है, इसलिए वह मैगली के भूत भगाने की टेप रिकॉर्डिंग को जला देता है। फ्लैशबैक के माध्यम से हमें पता चलता है कि घटना के समय वह वास्तव में बलबन के कब्जे में था। उसे मैगली के साथ संभोग करने और उसे गर्भवती करने के लिए मजबूर किया गया था। लेकिन पीटर किसी तरह भगवान के नाम का जाप करके राक्षस से छुटकारा पाने में कामयाब रहा। वर्तमान में वह फादर माइकल को बताता है कि वह कैसे यीशु मसीह के राक्षसी संस्करण को देख रहा है। चाहे वह भागने की कितनी भी कोशिश करे, वह बच नहीं सकता। यह सुनकर फादर माइकल को संदेह होता है कि बलबन उस पर कब्जा करने की कोशिश कर रहा है। चर्च के अंदर कैमिला नाम की एक नन मदर मैरी से प्रार्थना कर रही है, जब अचानक खून की कुछ बूंदें उसके माथे पर गिरती हैं। वह जल्दी से अपनी आंखें खोलती है, केवल यह महसूस करने के लिए कि मूर्ति गायब हो गई है। कैमिला को तब अजीब आवाजें सुनाई देने लगती हैं और वह जमीन पर खून से घिरा एक कपड़ा पाती है।
जैसे ही वह उसे उठाती है, उसे नीचे एक बच्चे का बेजान शरीर मिलता है। यह उसे डरा देता है और वह मदद के लिए चिल्लाना शुरू कर देती है। इस समय मदर मैरी की मूर्ति प्रकट होती है और उसकी ओर बढ़ती है। ऐसा लगता है कि वह प्रेतबाधित है। फिर वह बेचारी नन को अंधेरे में खींच लेती है, उसे भी भ्रष्ट कर देती है। थोड़ी देर बाद एक प्रेतग्रस्त कैमिला बच्चों के कमरे में घुसकर उन्हें नुकसान पहुंचाती है। मैगली उसे आगे बढ़ने से रोकने की कोशिश करती है, लेकिन वह आसानी से पराजित हो जाती है। सौभाग्य से पुजारी शोरगुल सुनते हैं और दिन बचाने के लिए दौड़ पड़ते हैं। वे जल्दी से अपने दिव्य कौशल का इस्तेमाल करते हैं और किसी तरह कैमिला के शरीर से राक्षस को बाहर निकालने में कामयाब हो जाते हैं। अगले दृश्य में माइकल और पीटर जेल जाते हैं और एस्पेरांजा का सामना करते हैं। वे उससे बातचीत करने की कोशिश करते हैं ताकि वे राक्षस के बारे में और जान सकें। हालाँकि एस्पेरांजा केवल फादर पीटर के साथ गंदी बातें करने में रुचि रखती है। फिर दोनों पुजारी उसे नीचे गिराने के लिए अपनी संयुक्त प्रार्थनाओं का उपयोग करते हैं, लेकिन इससे एस्पेरांजा और भी क्रोधित हो जाती है। वह अपनी जंजीरों से मुक्त हो जाती है और फादर माइकल पर हमला करती है, उसका कान काट देती है। लेकिन इससे पहले कि वह और अधिक नुकसान पहुँचा सके, डॉ। नेल्सन उसे एक शामक इंजेक्शन देते हैं, जिससे वह बेहोश हो जाती है। इस घटना के बाद पुजारियों ने वार्डन के साथ गंभीर बातचीत की। उन्होंने जोर देकर कहा कि उन्हें जेल की कोठरी के अंदर भूत भगाने की जरूरत है और इसके लिए उन्हें पूरी जगह खाली करनी होगी। हालाँकि वार्डन ने उनके अनुरोध को अस्वीकार कर दिया क्योंकि उनके पास वहाँ कुछ बेहद खतरनाक कैदी हैं। वह उन्हें किसी दूसरी जगह ले जाने का जोखिम नहीं उठा सकता। कोई विकल्प न होने पर नेल्सन ने सुझाव दिया कि वे सभी कैदियों को शामक इंजेक्शन देकर गहरी नींद में डाल दें। यह विचार अपरंपरागत है, लेकिन यह उनके पास अभी एकमात्र विकल्प है, इसलिए पुजारी सहमत हो जाते हैं। वे अगली सुबह ही काम पर लग जाते हैं और नेल्सन कैदियों को होश में लाने के लिए हर कोठरी में जाते हैं। हालाँकि उनमें से एक चालाकी से चाबियाँ चुराने और उन्हें उसके बिस्तर में छिपाने में कामयाब हो जाता है। इसके बाद दोनों भूत भगाने की प्रक्रिया शुरू करने के लिए एस्पेरांजा की कोठरी में प्रवेश करते हैं, लेकिन आश्चर्यजनक रूप से उसे गायब पाते हैं।
दूसरी तरफ नेल्सन को यह जानकर झटका लगता है कि जेल की सभी कोठरियाँ खोल दी गई हैं। इससे पहले कि वह अपने सहकर्मियों को इसकी सूचना दे पाता, उस पर अचानक एक भूत प्रेत से ग्रसित लड़की हमला कर देती है। कुछ ही देर बाद पुजारी उसे घायल अवस्था में पाते हैं, जिसके चारों ओर कई भूत प्रेत से ग्रसित कैदी हैं। वे राक्षसों को भगाने के लिए उनके मंत्र पढ़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि इसका कोई असर नहीं होता। यह तब होता है जब मदर मैरी का भूत प्रेत से ग्रसित रूप घटनास्थल पर आता है। कैदी भी पुजारियों पर हमला करते हैं, लेकिन नेल्सन उन्हें धीमा करने के लिए खुद को बलिदान कर देते हैं। इसे एक अवसर के रूप में लेते हुए माइकल और पीटर एक कमरे में भाग जाते हैं और खुद को बंद कर लेते हैं। एक बार जब वे अकेले होते हैं तो माइकल पीटर से पूछता है कि उसके अंदर कौन सा पाप है। ऐसा इसलिए है क्योंकि उनकी प्रार्थना भूत प्रेत से ग्रसित कैदियों पर काम नहीं करती। सच्चाई को और अधिक न पकड़ पाने के कारण पीटर आखिरकार खुलासा करता है कि एस्पेरांजा उसकी बेटी है। उसने 18 साल पहले मैगली को बचाने की कोशिश करते हुए उसे गर्भ में धारण किया था। यह सुनकर फादर माइकल अंदर तक चौंक जाते हैं। उनका दावा है कि इस पाप के कारण अब बलबन को हराना और अनाथालय के बच्चों को बचाना असंभव है। पीटर अपनी गलतियों को स्वीकार करता है और फादर माइकल से भूत भगाने का अनुरोध करता है। हालांकि बाद में पता चलता है कि वह ऐसा करने में असमर्थ है, क्योंकि पिछली बार जब उसने बलबन को हराया था तो उसने वास्तव में अपनी आत्मा का सौदा उसके साथ कर दिया था। फादर माइकल फिर अपनी चोटों के कारण दम तोड़ देते हैं, लेकिन पीटर को एक आखिरी सलाह देने से पहले नहीं, कभी भी राक्षस के साथ सौदा मत करना। तभी प्रेतबाधित कैदी दरवाजा तोड़ देते हैं, जिससे पीटर वहां से भाग जाता है। वह खुद को दूसरे कमरे में बंद कर लेता है और आखिरकार 18 साल पहले किए गए पाप को कबूल करने का फैसला करता है। खुद को रिकॉर्ड करने के बाद वह वीडियो को बाल्डुची को भेजता है। पीटर फिर से दृढ़ संकल्प के साथ कमरे से बाहर आता है और कैदियों का सामना करता है। वह पहले से ज्यादा मजबूत दिखाई देता है और उसकी प्रार्थनाएं राक्षसों को सफलतापूर्वक वश में कर लेती हैं। फिर राक्षसी जीसस अंतिम बॉस के रूप में दिखाई देते हैं, लेकिन पीटर उन्हें भी हराने में कामयाब हो जाता है। जब ऐसा लगता है कि वह जीतने वाला है, तो एक कैदी पीछे से उस पर हमला करता है और उसे बेहोश कर देता है।
जब पीटर को होश आता है तो वह खुद को राक्षसों से घिरे एक कुर्सी से बंधा हुआ पाता है। फिर बलबन उस पर उल्टा भूत भगाने की क्रिया करता है, जिसका उद्देश्य उसके अंदर से भगवान को बाहर निकालना होता है। इससे उसे बहुत दर्द होता है, लेकिन वह उम्मीद नहीं खोता और अपनी पवित्र प्रार्थनाएँ पढ़ना शुरू कर देता है। नतीजतन बलबन को पीछे धकेल दिया जाता है और उसका भूत भगाने का प्रयास बेकार हो जाता है। इस बीच अनाथालय के अंदर सभी बच्चे अचानक ऐंठने लगते हैं। कैमिला उन्हें शांत करने की कोशिश करती है, लेकिन उसके प्रयास बेकार हो जाते हैं। तभी मदर मैरी का राक्षसी रूप आता है और उस पर हमला करता है। जेल में वापस पीटर की पवित्र प्रार्थनाएँ आखिरकार बलबन को हराने में कामयाब हो जाती हैं। अंतिम उपाय के रूप में वह एक सौदा प्रस्तावित करती है, यदि पीटर अपने शरीर से ईश्वर को निकाल देता है तो वह एस्पेरांजा और अन्य सभी बच्चों को छोड़ देगी। लेकिन अगर वह ऐसा नहीं करता है तो वह उन्हें एक पल में खत्म कर देगी। पीटर कुछ देर सोचता है, लेकिन वह अपने पापों का प्रायश्चित करने के लिए दृढ़ है। इसलिए वह माइकल की पिछली चेतावनी की अनदेखी करते हुए उसके प्रस्ताव को स्वीकार कर लेता है। जैसे ही वह ऐसा करता है, एस्पेरांजा बेहोश हो जाती है और अनाथालय के बच्चे अपने होश में आ जाते हैं। इस घटना के बाद फादर पीटर को मीडिया द्वारा संत के रूप में सम्मानित किया जाता है, क्योंकि उन्होंने 112 बच्चों की जान बचाई थी। बिशप बाल्डुची भी उनकी सफलता पर उन्हें बधाई देने के लिए आते हैं। जब दोनों निजी तौर पर बात करते हैं तो बाल्डुची बताते हैं कि उन्होंने वीडियो डिलीट कर दिया है और पीटर का कबूलनामा अब एक पवित्र मुहर से बंधा हुआ है। फिर वह पीटर से पूछता है कि क्या वह वेटिकन में काउंसलर के तौर पर काम करना चाहेगा, जिसके लिए पीटर खुशी खुशी राजी हो जाता है। इस समय यह पता चलता है कि पीटर पर वास्तव में बलबन का कब्जा है और बिशप उसके नियंत्रण में है। अब वह सिर्फ एक शहर ही नहीं, बल्कि पूरी दुनिया पर कब्जा करने के लिए दृढ़ संकल्पित है।